नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार स्वास्थ्य विभाग ने 7 अगस्त कोरोना का अपडेट जारी कर दिया है और जो आंकड़े जारी किए हैं वो काफी डराने वाले हैं, क्योंकि पिछले 24 घंटे में बिहार में कोरोना ने अब तक का सारा रिकॉर्ड तोड़ दिया है। बिहार में पिछले 24 घंटे में 3646 नए संक्रमित मरीज मिले हैं, जो कि अब तक के बिहार का सबसे बड़ा एक दिन का रिकॉर्ड तोड़ कोरोना के नए मामले मिलने की संख्या है। इसके साथ ही अब बिहार में कोरोना का कुल मामला इकहत्तर हजार सात सौ चौरानवे पर पहुंच चुका है, यानी बिहार में जो कोरोना का केस है कुल वो लगभग बहत्तर हजार के आसपास पहुंच चुका है। बिहार के लिए ये कतई अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि बिहार में मामला लगातार बढ़ते जा रहा है। पिछले कुछ समय से देखा जाए तो बिहार में जो कोरोना के मरीजों के मिलने की संख्या वो तकरीबन काफी रफ्तार से आगे बढ़ी है। बिहार के कई जिले हैं जहां अब लगातार सौ से ज्यादा मरीज मिलने लगे हैं। कल जहां 10 जिले ऐसे थे जहां 100 से ज्यादा मरीज मिले, तो वहीं आज 13 ऐसे जिले हैं जहां 100 से ज्यादा मरीज मिले हैं, जबकि पटना में तो 500 से ज्यादा मिले हैं, कटिहार में तो 200 से ज्यादा मिले हैं। यानी कि मामला अब हर एक जिलों में गंभीर होता दिख रहा है। पहले एक नजर डाल लेते हैं कि किस जिले से कितने नए संक्रमित मरीज मिले हैं। अररिया बेरासी, अरवल उनचालीस, औरंगाबाद सैंतालीस, बांका एक सौ अट्ठाईस, बेगूसराय छियानवे, भागलपुर एक सौ चौबीस, भोजपुर पचहत्तर, बक्सर अट्ठासी, दरभंगा इकतालीस, ईस्ट चंपारण एक सौ अट्ठासी, गया सतासी, गोपालगंज नब्बे, जमुई बत्तीस, जहानाबाद तिरपन, कैमूर पंद्रह, कटिहार दो सौ ग्यारह, खगड़िया चालीस, किशनगंज तेईस, लखीसराय अड़तालीस, मधेपुरा पैंतीस, मधुबनी सतासी, मुंगेर अंठावन, मुजफ्फरपुर एक सौ नौ, नालंदा एक सौ बासठ, नवादा बयालीस, पटना पाँच सौ छियासठ, पूर्णिया एक सौ चार, रोहतास एक सौ चौदह, सहरसा इक्यासी, समस्तीपुर एक सौ पाँच, शेखपुरा छियासी, सारण पचहत्तर, शिवहर बीस, सीतामढ़ी एक सौ तेरह, सिवान साठ, सुपौल पचहत्तर, वैशाली एक सौ पच्चीस, वेस्ट चंपारण एक सौ अट्ठारह। इस तरह पिछले 24 घंटे में छत्तीस सौ छियालीस रिकॉर्ड तोड़ नए कोरोना के संक्रमित मरीज पूरे बिहार से मिले हैं। बिहार की राजधानी पटना में तो लगातार कोरोना का केस गंभीर ही होता गया है और शुरू से ही यहाँ पर जो पॉजिटिविटी रेट है वो काफी ज्यादा रही है और पॉजिटिव लोगों के मिलने की संख्या यहाँ सबसे ज्यादा रही है। पटना में आंकड़ा अब बारह हजार को पार कर चुका है, लेकिन बिहार का एक नया जिला कटिहार कोरोना का अब नया हब बनते दिख रहा है, क्योंकि वहां लगातार दिन कुछ दिनों से कहा जा सकता है कि मामलों ने रफ्तार पकड़ी है। आज भी वहां 200 से ज्यादा मामले मिले हैं, कल भी वहां 200 से ज्यादा मामले मिले थे, उसके पहले भी लगातार कुछ दिनों से 100 से ज्यादा मामले आ रहे हैं। यानी बिहार की एक नए जिला कटिहार में अब कोरोना ने रफ्तार पकड़ा है। वहां कोरोना का चैन जो है वो लगातार एक नया चैन बनते जा रहा है और वो चैन टूटता नजर नहीं आ रहा है, बल्कि वो और लोगों को संक्रमित करता ही नजर आ रहा है। तो बिहार के नए जिले कटिहार को इसमें सचेत हो जाने की जरूरी है, वहां के प्रशासन को सचेत हो जाने की जरूरत है, वहां के लोगों को सचेत हो जाने की जरूरत है, वहां का जो स्वास्थ्य विभाग है उसे पूरा इंतजाम करने की जरूरत है, ताकि जिस तरह से यह रफ्तार इस कोरोना ने कटिहार में पकड़ी है उसके लिए मरीजों को पर्याप्त स्वास्थ्य व्यवस्था में सुविधा दी जा सके। तो कटिहार के लोग सचेत हो जाएं, क्योंकि मामला आपके यहाँ गंभीर होता जा रहा है। इसके अलावा भागलपुर, बेगूसराय में तो पहले से ही मामला काफी ज्यादा पेचीदा फंसा हुआ है। मुजफ्फरपुर की भी हालत लगातार गंभीर होती जा रही है। नालंदा में भी स्थिति एकदम गंभीर हो चुकी है। वेस्ट चंपारण, वैशाली, गया और ईस्ट चंपारण की भी स्थिति कुछ खास अच्छी नहीं है। सबकी स्थिति लगातार बिहार के हर एक जिले की स्थिति दिन प्रतिदिन गंभीर ही होती जा रही है। कोरोना का कोई मामला और कोई चैन टूटता नजर नहीं आ रहा है, लगातार चैन बनते ही नजर आ रहे हैं। बिहार में अब जांच का आंकड़ा साठ हजार को पार कर चुका है। अब कल भी साठ हजार से ज्यादा जांच की गई है बिहार में। कहा जा सकता है कि जांच के वजह से मामले बढ़े हैं, लेकिन यह भी कहा जाएगा कि जांच बढ़ने के साथ मामले बढ़े हैं, इसका मतलब है कि कोरोना के संक्रमितों की संख्या बिहार में काफी ज्यादा है और जांच होते ही अब वो सामने आने लगे हैं। सोचिए कि वो जो संक्रमित अब तक जांच नहीं करा पाए होंगे, उन्होंने अब तक कितनों को संक्रमित कर दिया हो गया और कितने लोग उनके चपेट में आ रहे होंगे लगातार। तो ये एक बुरी खबर है बिहार के लिए कि लगातार बिहार में मामले बढ़ते जा रहे हैं। बिहार का पॉजिटिविटी रेट जो, माफ करिएगा, बिहार का जो रिकवरी रेट है वो अब राष्ट्रीय औसत से नीचे चला गया है, वो चौसठ पैंसठ प्रतिशत के आसपास है, जबकि देश का राष्ट्रीय औसत, जो भारत का जो रिकवरी रेट का राष्ट्रीय औसत है वो सड़सठ प्रतिशत से ज्यादा का है। यानी बिहार का जो रिकवरी रेट है वो भी काफी नीचे गिर गया है। दिल्ली जो कि इस रिकवरी रेट में सबसे आगे, वहां नब्बे प्रतिशत लोग कोरोना को मात देकर ठीक हो जा रहे हैं, लेकिन बिहार में कोरोना को मात देने वालों की रफ्तार घट चुकी है। रफ्तार जो है रिकवरी रेट की वो नीचे जा रही है और नए संक्रमित मरीजों के मिलने की संख्या वो लगातार अब ऊपर जाती दिख रही है। तो बिहार के लोगों से अनुरोध है, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, मास्क का उपयोग कीजिए और खुद को सुरक्षित रखिए और बिहार को सुरक्षित बनाने में सहयोग जरूर करें ताकि ये कोरोना का चैन टूट सके, बिहार इस कोरोना से जल्द से जल्द उबर सके। हालांकि इतनी जल्दी उबरना का जो माहौल है और इतनी जल्दी ठीक होने का माहौल अभी फिलहाल नजर नहीं आ रहा है। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।